बाबुल करदी पराईरे पातानी मुड कव Вам आना कहने लग दिया कि गुछ पता नहीं है मेरा कवाप्ती आना हो बाबुल करदी पराईरे पातानी मुड कव आना पभुल करती पराईरे पतानी मुणु तवु आना पभुल करती पराईरे पतानी मुणु तवु आना कहने लगती है कि पिताजी मैं तो ते आनन की चिडिया थी फिर क्यों तुने आज मुझे अपने इसी धर से दूर कर दिया मैं तो थी बाबुल तेरे आगन की चिडिया छोड चली सब गुडे गुडिया छोड त्राले सब गुडे गुडिया खड़ी रोवे ओ खड़ी रोवे खड़ी रोवे खड़ी रोवे माई ले पताने मुण तवु आना भाबुल कर दिवे पराई रे बताने मुण तवु आना यहो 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 पिताजी आपने तो मुझे उंगली पकड़ के चलना सिराया था पिर आज क्यों आपने इस कलेजे के टुकुडे को अपने से दूर कर दिया उंगली पकड़ तुने चलना सिराया लाड लाड आए और गोद खिलाया लाड लाड आए और गोद खिलाया लाड लाड आए और गोद खिलाया लाड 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 आए और गोद खिलाया आज कर दी ओ आज कर दी आज कर दी पराई रे पताने पोड कम आना पावुर करके पराई रे पताने पोड आव याणा कर दी हाग है कर दूकर दी ओे बार गोज। कर दूकर दी ओनार लाड आज कर दी इनकार है गोद आर गोद आंथ आए तो याद्ड और्ल कर दो कर दो कहने लगती है कि पिता जी आज तक मैंने किसी भी चीज के लिए जितना करी किसी ने कहा है कि इस दुनिया में दो दुखी एक बेटी एक बैल है बैया पकड़ के कर दिये काई पर देशी की गैल है कहने लगती है कि भाई और बेहन में ये कितना बड़ा फरक बना दिया है बेटी को ही अपना घरवार छोड़ गे जाना पड़ता है और बेटी यही रह जाते हैं और कहने लगती है जितना करी कभी कुछ ना मंगाया जिदे ना करी कभी कुछ ना मगाया भाई बेहन में क्यों फरत बनाया भाई बेहन में क्यों फरत बनाया खाल रखना ओ खाल रखना ओ भाई ने पता ने मुण कभ आना भाई बेहन में कराई ने पता ने मुण कभ आना में तो थी भाबुलो नेरे खूने की गई आ नारे चांदे कौसिक मेरा कौन खिवाई आ नरे चांदे कौसिक मेरा कौन खिवाई आ ये कैसी हो ये कैसी चुदाई ने पता ने मुण कभ आना भाबुल करती पराई ने पता ने मुण कभ आना भाबुल करती पराई ने पता ने मुण कभ आना बोलिय सचे दर्वार की जाए